Students, I am Gunjan Tandon. Welcome to my channel Gunjan Gurukul. Student, इस वीडियो में हम पढ़ रहे हैं class 9 की फिजिक्स का चैप्टर Gravitation. Physics का चैप्टर 10 Gravitation, जिसमें आज जो टॉपिक हम स्टडी करेंगे वो है हमारा बायोन्सी। बायोन्सी क्या है वो देखते हैं हम। यस, बायोन्सी स्टार्ट करते हैं हम सबसे पहले जो हमारी NCERT बुक में प्रिस्क्राइब्ड है। Have you ever had a swim in a pool and felt lighter? जब भी हम पूल में, किसी स्विमिंग पूल में जब हम स्विमिंग करते हैं तो क्या हम थोड़ा लाइट वेट फील करते हैं? ये सारे क्वेश्चंस हमें बहुत ध्यान से देखने होंगे। Have you ever drawn water from well and felt that the bucket of water is heavier when it is out of water? जब भी हम किसी वेल में, किसी कुएँ में एक पानी, आ, की बकेट को ड्रॉप करते हैं और पानी भर के जब हम बकेट को खींचते हैं तो क्या पानी से बाहर आते समय वो हमें हैवी फील होती है? राइट। फर्स्ट क्वेश्चन था, स्विमिंग पूल में जब हम स्विमिंग करते हैं तो लाइट वेट फील करते हैं। दूसरा, जब हम वेल से, कुएँ से पानी की भरी हुई बकेट खींचते हैं तो क्या वो हमें हैवियर लगती है, उसका वेट ज़्यादा लगता है जब वो पानी से ऊपर की तरफ आती है? Third question, have you ever wondered why a ship made of an iron steel, iron and steel does not sink in sea water, but while the same amount of iron and steel in the form of sheet would sink? क्या हमने, हमने कभी नोटिस किया है एक शिप जो आयरन या स्टील का बना हुआ है और वो सी वाटर में जब, आ, फ्लोट करता है तो वो सिंक क्यों नहीं करता है, जबकि आयरन और स्टील की बनी हुई एक शीट, एक चादर है ना, एक शीट जिसको हम बोलते हैं, वो जब हम पानी में डालते हैं, सी वाटर में डालते हैं तो वो क्यों सिंक हो जाती है? तो ये सारे क्वेश्चंस की को जो है का आंसर देने के लिए हमें एक टर्म समझना पड़ेगा, वो है buoyancy. These questions can be answered by taking buoyancy in consideration. Let us understand the meaning of buoyancy by doing an activity. देखो, अब ये जो क्वेश्चन है कि, आ, आयरन और स्टील का बना हुआ जो शिप वो क्यों नहीं सी वाटर में सिंक करता है, जबकि आयरन स्टील की बनी हुई कोई नेल या फिर कोई शीट जो है वो डूब जाती है, सिंक कर जाती है। तो सबसे पहले हम यहाँ बहुत शॉर्ट में यहाँ पर एक डेफिनेशन देख लेते हैं कि व्हाट इज बायोन्ट फोर्स। इसको हम एक एक्टिविटी के थ्रू क्लियर करेंगे, लेकिन यहाँ पे देखो what causes buoyant force. Buoyancy है क्या? बायोन्सी यानी this is a type of force, है ना। So buoyant force is the force on an object exerted by the surrounding fluid. Fluid भाई लिक्विड भी हो सकता है, गैस भी हो सकता है ना, वो हर एक चीज़ जिसका अपना जो जिस भी चीज़ में रखा जाए उसका वॉल्यूम ले ले, है ना। तो फ्लूइड कोई either it is a gas भी हो सकती है और लिक्विड भी हो सकता है। तो जब किसी भी फ्लूइड में हम कोई ऑब्जेक्ट डालते हैं, रखते हैं, तो जो फ्लूइड उसको उस पर एक प्रेशर डालता है, है ना, उसको हम बायोन्ट फोर्स कहते हैं, right. When an object pushes water, the water pushes back with it as much force as it can. जब भी हम किसी ऑब्जेक्ट को किसी वाटर में डालते हैं, है ना, या लिक्विड या फ्लूइड में कहने डालते हैं, तो वो फ्लूइड भी उस ऑब्जेक्ट पर बराबर का फोर्स अपनी तरफ से उस ऑब्जेक्ट पर डालता है। If the water can push back is hard, अगर वाटर सक्सेसफुल हो जाता है फोर्स डालने पर, है ना, तो ऑब्जेक्ट फ्लोट, यानी ऑब्जेक्ट जो है वो फ्लोट करता है। जैसे कि अभी हम किसका एग्जांपल ले सकते हैं, सिंक और शिप का। बट अगर जो है, अ, फ्लूइड वो उतना, अ, फोर्सफुली फोर्स जो है उस ऑब्जेक्ट पर नहीं पुश कर रहा है तो वो डूब जाती है। जैसे स्टील की, अ, और इसकी, आ, क्या कहते हैं, आयरन और स्टील की जो हम शीट की बात कर रहे थे या किसी नेल की बात कर रहे थे, ठीक है। ओवरऑल एंड ऑल हम यहाँ पे बायोन्ट फोर्स को बस एक समझ लेते हैं कि in the form of definition buoyant force क्या है। वो फोर्स है जो किसी ऑब्जेक्ट पर कौन लगाता है जब वो उस ऑब्जेक्ट को उस हम किसी फ्लूइड में डालते हैं या छोड़ देते हैं, ठीक है। अब हम बात कर रहे थे कि एक्टिविटी परफॉर्म करेंगे जिसके थ्रू हम एक टर्म बायोन्सी को पहले क्लियर करेंगे। तो देख लेते हैं ये एक्टिविटी क्या है। ये एक्टिविटी ओवरऑल, अ, इस तरीके से इसको समझाया गया कि एक प्लास्टिक की एम्प्टी बॉटल लीजिए, है ना, और उसके माउथ को हम एयर, मतलब जो इसका कैप लगा दें या स्टॉपर लगा दें और उसको पानी से भरी एक बकेट में छोड़ दें। तो हम क्या देखते हैं, जब भी हम खाली बॉटल को किसी पानी से भरी बकेट में या कंटेनर में छोड़ते हैं तो वो फ्लोट करती है। सिंपल, ये हम सब चाहे तो आप ये एक्सपेरिमेंट अभी घर पे करके देख लो। अगर किसी बकेट में हमने एक एम्प्टी वाटर बॉटल जो है वो प्लेस कर दी, है ना, और उसके बाद हम देखते हैं कि वो जो है उस वहाँ पे फ्लोट कर रही है पानी के ऊपर। देन सेकेंडली यहाँ पे ये समझाया गया है, push the bottle into the water. आप उसी बॉटल को जब हम पानी में उसको पुश करते हैं, ऊपर से धक्का देते हैं कि यानी तो एक अपवर्ड पुश हम किस पर डाल रहे हैं, वाटर पर एक धक्का, एक फोर्स लगा रहे हैं कि उसको वो नीचे की तरफ चली जाए, डीपर एंड डीपर चली जाए। लेकिन क्या होता है, जो वाटर है, बकेट का जो वाटर है वो भी एक पुश उस ऑब्जेक्ट पर लगा रहा है, है ना, एक फोर्स लगा रहा है बॉटल पर in upward direction. Upward direction में पानी भी जो है उस ऑब्जेक्ट पे, उस बॉटल पे जो है वो एक प्रेशर लगा रहा है, एक फोर्स लगा रहा है, राइट। यही अपवर्ड फोर्स एग्जर्टेड कर, कर रहा है जिसकी वजह से वो बॉटल जो है पा-, ऊपर की तरफ वापस हो रही है, मतलब ऊपर की तरफ जा रही है, इंस्टेड ऑफ दैट कि वो डूब जाए, है ना। और हम कोशिश कर रहे हैं कि ऊपर से उसको पुश कर रहे हैं डीपर एंड डीपर कि वो कम्प्लीटली इमर्स्ड हो जाए। Now release the water bottle. अब हम बॉटल को हमने छोड़ दिया, it bounces back to the surface. अब जब हमने उसको ऊपर से एक अपवर्ड फोर्स लगाना बंद कर दिया तो हम देखते हैं कि वो वाटर जो बॉटल है, एम्प्टी बॉटल है, वो सरफेस पर फ्लोट कर रही है, है ना। जब हमने फाइनली उस पर प्रेशर डालना, फोर्स डालना बंद कर दिया तो हम देखते हैं कि वो बॉटल जो है सरफेस पे फ्लोट करती है। अब क्वेश्चन अराइज होता है, Does the force due to gravitational attraction of the earth act on the bottle? हमें पता है Gravitation, ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन कौन भाई, जो अर्थ है वो लगाती है, है ना, किसी भी चीज़ को डाउनवर्ड, डाउनवर्ड वर्टिकली डाउनवर्ड नीचे की तरफ खींचती है, है ना। तो जो बॉटल पे जो फोर्स लग रहा है क्या वो gravitational force of the earth है? If so why doesn't the bottle stay immersed in water after it is released? अगर जब हम उसको छोड़ देते हैं तो वो क्यों नहीं डूब जाती है? भाई ग्रेविटी लग रही है, ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है, अर्थ हर एक चीज़ को अपनी तरफ जो है पुल कर रही है, ग्रेविटेशनल फोर्स लगा रही है, तो क्यों नहीं वो बॉटल जो है वो डूब जाती है, वो क्यों फ्लोट कर रही है? How can you immerse the bottle in water? हम कैसे इमर्स कर सकते हैं, हम क्या करें कि वो बॉटल जो है उस, आ, मतलब पानी में, उस वाटर में डूब जाए, राइट right, तो ये हमने एक्टिविटी देखी। अब देखो इसका क्लियरेंस देख लेते हैं। The force due to gravitational attraction of the earth acts on bottle in the downward direction, है ना। यानी ये बात हमें समझ में आ गई कि जो फोर्स है वो बॉटल पे डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है, वो कौन सा है, gravitational attraction of the earth, है ना। वो जो ग्रेविटी जो नीचे से लग रही है, जो अट्रैक्शन फोर्स लग रहा है वो क्या है, gravitational attraction force of the earth, जो बॉटल को पानी में नीचे की तरफ डाउनवर्ड डायरेक्शन में खींच रही है। So the bottle is pulled downwards, है ना। पहला तो क्वेश्चन ये हो गया, इसलिए बॉटल जो नीचे की तरफ जाती है। But the water exerts an upward force on the bottle. हमने न्यूटन्स लॉ में पढ़ा था हर एक चीज़ का एक्शन रिएक्शन होता है। अगर हम जो है अर्थ पर मूव कर रहे हैं, चलना चलते हैं आगे की तरफ, मूवमेंट किसकी वजह से होता है, अर्थ भी हमारे पैरों पर उतना ही एक रिएक्शन फोर्स डालती है, ठीक है। तो सेम चीज़ यहाँ पर भी वही है कि water exerts an upward force on the bottle, thus the bottle is pushed upwards, और बॉटल जो है अब वो ऊपर की तरफ पुश्ड हो जाती है। We have learn the weight of an object is the force. Basically weight क्या है, किसी भी ऑब्जेक्ट का force due to gravitational attraction of the earth, जो अर्थ के ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की वजह से कोई ऑब्जेक्ट फील करता है वही है ना, जो फोर्स नीचे से उसकी तरफ लग रहा है वही उस ऑब्जेक्ट का वेट होता है। When the bottle is immerse, the upward force exerted by the water on the bottle is greater than the weight. यानी अब क्या हो रहा है, बॉटल तभी डूब सकती है, when the bottle is immerse, bottle तभी डूबेगी जो अपवर्ड फोर्स है ना, जो upward force exerted by the water, जो वाटर की तरफ से ऊपर की तरफ जो उसको उछाल रहा है, ऊपर की तरफ जो फोर्स लग रहा है वो बॉटल पर ग्रेटर देन होना चाहिए बॉटल के अपने वेट से, है ना। यानी अभी तो बॉटल एम्प्टी है, बॉटल में कुछ नहीं है, खाली है। खाली होने से क्या है, उसका weight in comparison to that fluid, that water is Less than that of the जो फोर्स उसको, जो वाटर उस बॉटल पर लगा रही है। Therefore it rises up when release. और जैसे ही जब हम उस पर कोई फोर्स नहीं लगाते हैं तो जो वाटर अपनी तरफ से अपवर्ड फोर्स उस बॉटल पे लगा रहा है वो ज़्यादा हो जाता, हायर हो जाता है, जिसकी वजह से वो अपवर्ड सर, अपर सरफेस पे पानी की फ्लोट करने लगती है ना, और यानी ऊपर उठ जाती है जब हम उस पर फोर्स लगाना बंद कर देते हैं, क्योंकि वाटर का फोर्स जो है अपवर्ड डायरेक्शन में वो higher than that of the object है, राइट। तो वेट तो हमें पता है। देन देख लेते हैं, to keep the bottle completely immersed the upward force on the bottle due to water must be balanced. यानी जब हम बॉटल को चाहते हैं कि वो कंप्लीटली इमर्स्ड हो जाए तो जो अपवर्ड फोर्स बॉटल पर वाटर लगा रहा है वो बैलेंस्ड हो जाए, या तो कम ज़्यादा हो जाए या फिर बैलेंस्ड हो जाए। अभी क्या हो रहा है, अभी वाटर जो का जो अपवर्ड फोर्स है वो ज़्यादा हो रहा है। This can be achieved by by an externally applied force acting downwards, है ना, एक्टिंग डाउनवर्ड्स, यस, ठीक है। यहाँ पे देख लेते हैं इसको कैसे कर सकते हैं कि जो भी हम एक्सटर्नल फोर्स जो हम लगा रहे हैं उस ऑब्जेक्ट पर वो कैसे वो ज़्यादा हो। This can be achieved by an externally applied force acting downwards. This force must be at least equal to the difference between upward force and the weight of the bottle. जो फोर्स ऊपर की तरफ से, जो नेट फोर्स अब हम निकालने की बात कह रहे हैं, यानी जो फोर्स ऊपर की तरफ से हम उसको अप्लाई कर रहे हैं ऑब्जेक्ट पर, है ना, वो आ, पानी के जो पानी ऊपर की तरफ अपवर्ड फोर्स लगा रहा है और वेट ऑफ द बॉटल के एट लीस्ट या तो इक्वल हो, है ना, तभी उसको हम कंप्लीटली इमर्स कर सकते हैं। Clear. The upward force exerted by water on the bottle is known as upthrust और Buoyant Force. यानी वही अपवर्ड फोर्स जो वाटर बॉटल पर ऊपर की तरफ अपथ्रस्ट, जो ऊपर की तरफ अपवर्ड डायरेक्शन में लगा रही है, that is called the upthrust और Buoyant Force, है ना। या तो हम इसको क्या कह सकते हैं, अपथ्रस्ट और Buoyant Force. यही हम इस जो है टॉपिक में पढ़ रहे हैं। बायोन्सी यानी Buoyant Force. Buoyancy है क्या, it's a kind of force, है ना। तो ये जो भी पानी किसी भी ऑब्जेक्ट पर ऊपर की तरफ, पानी मीन्स कोई फ्लूइड किसी ऑब्जेक्ट पर ऊपर की तरफ अपवर्ड डायरेक्शन में लगा रहा है, that is called the upthrust और buoyant force. And in fact all objects experiences a force of buoyancy. और इसी प्रॉपर्टी को जो फ्लूइड किसी ऑब्जेक्ट पर लगाती है उसको हम बायोन्सी कहते हैं। और हर एक ऑब्जेक्ट जब वो फ्लूइड में होता है, आ, मतलब सराउंड होता है उससे चारों तरफ, तो वो बायोन्सी फील करता है when they are immersed in a fluid, right. तो buoyancy and upthrust force and buoyant force हमने यहाँ पे पढ़ा। The magnitude of this buoyant force depends on the density of the fluid, है ना।
Buoyant force की डेंसिटी जो किस पर डिपेंड करता है, मैग्नीट्यूड, फ्लूइड कितना डेंस है, कितनी उसकी डेंसिटी है, राइट। तो यहाँ पर हमने देख लिया कि what is upthrust, upthrust and buoyancy, है ना, यानी अपथ्रस्ट फोर्स और बायॉन फोर्स एंड बायोन्सी, ये दो टर्म हमारे यहाँ पे क्लियर हो गए, राइट। अब देख लेते हैं next question, why objects float और sink when placed on the surface of water. अब ये वही वाला क्वेश्चन आ गया हमारा कि आयरन एंड स्टील की श-, जो शिप है वो क्यों नहीं सिंक होती है, जबकि आयरन एंड स्टील की जो शीट है वो डूब जाती है, या फिर हम आयरन नेल को जब पानी में छोड़ते हैं तो वो डूब जाती है, किसी पीस ऑफ कॉर्क को छोड़ते हैं तो वो फ्लोट करती है, या किसी खाली बॉल को जब हम जो हॉलो बॉल है उसे छोड़ते हैं तो वो फ्लोट करती है। आइए इसको भी बाय एन एक्टिविटी हम इसको समझते हैं। Let us do the activity to arrive at an answer और द अबव क्वेश्चन। फर्स्ट एक बीकर लीजिए, उसको वाटर से फिल करना है हमें, उसमें एक आयरन नेल डाल दी, है ना। आयरन नेल को जैसे ही हम डालते हैं place it on the surface of water. Overall what हम जब ऑब्जर्वेशन करते हैं तो क्या होता है, एक बीकर में हमने वाटर लिया, वाटर में हमने आयरन नेल डाल दी, then what happened, the nail sinks. जो नेल होती है, नेल मीन्स यानी जो कील होती है ना, आयरन की नेल है ना, हम उसकी बात करें, वो क्या होती है, वो सिंक कर जाती है यानी डूब जाती है। So the force due to gravitation attraction of the earth on the iron nail pulls it downwards. अब क्या होता है, जो एक फोर्स लग रहा है आयरन नेल पर, वो क्या, कौन सा फोर्स है, gravitational force of attraction by the earth, जो वो नेल पर नीचे की तरफ लगा रही है, नीचे की तरफ उसको खींच रही है। There is an upthrust of water on the nail, इधर से अपथ्रस्ट ऑफ वाटर यानी अपवर्ड एक फोर्स लग रहा है नेल पर वाटर की तरफ से, विच पुशेज इट अपवर्ड, जो इसको ऊपर की तरफ पुश करती है। But the downward force acting on the nail is greater than the upthrust of water on the nail, so it sinks. यानी जो नेल के ऊपर जो downward force of gravitational attraction of, uh, uh, force लग रहा है, है ना, जो अर्थ की तरफ से जो डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है, that is greater than the upthrust of water on the nail. यानी जो ऊपर से लगने वाला फोर्स है वो वाटर के दो-, के द्वारा लगाए जाने वाले अपथ्रस्ट जो अपवर्ड डायरेक्शन में जो फोर्स है उससे कहीं ज़्यादा है, जिसकी वजह से सिंक हो जाती है हमारी नेल, एक आयरन नेल जो है वो डूब जाती है। ठीक है, तो किस पे डिपेंड कर रहा है, हमारी जो उसके ऊपर जो लगने वाला ऑब्जेक्ट पे लगने वाला जो फोर्स है that is greater than the upthrust of water, है ना, जो वाटर फोर्स लगा रही है अपवर्ड डायरेक्शन में वो कहीं ज़्यादा, वो कम है in comparison to gravitational attraction of earth on the iron nail which pushes it downwards, right. एक एक्टिविटी ये हो गई। देन अगर अब हम सेकेंड एक्टिविटी की बात करें, फिर हम एक बीकर लेंगे, है ना, उसको पानी से भरेंगे। अब हम इक्वल मास के बराबर के वेट के एक पीस ऑफ कॉर्क और आयरन नेल दोनों छोड़ देंगे, है ना। अब हम देखते हैं कि क्या हुआ। हमने एक, अ, बीकर लिया और उसमें हमने पानी भर के एक पीस ऑफ कॉर्क डाल दिया और एक आयरन नेल डाल दी, है ना। इस बार हमने दो चीज़ें, दो ऑब्जेक्ट्स लिए हैं इक्वल मासेस के। What happen, the cork floats while nail sinks, है ना। कॉर्क जो है वो फ्लोट कर रही है, नेल फिर सिंक कर जाती है। भाई नेल क्यों सिंक करी ये हमें पता चल गया कैसे, लेकिन इसका एक एक्सप्लेनेशन हम यहाँ पे और देखेंगे। पहला तो हमने देख लिया था कि gravitational attraction of earth and the iron nails pulls it downwards which is greater than the upthrust of water on the nail, है ना। अब यहाँ पे क्या हुआ, this happens because of difference in their densities. हमने पता किया, बताया था कि Buoyancy किस पे डिपेंड करती है, densities of, density of fluid, है ना, जिस डेंसिटी ऑफ फ्लूइड पे डिपेंड करती है। The density of substance is defined as the mass per unit volume. और डेंसिटी क्या है, किसी भी सब्सटेंस का कितना वेट अकॉर्डिंग टू इसके volume, mass per unit volume पर डिपेंड करता है। So the density of cork is less than than the density of water. यहाँ पे जो कॉर्क का जो मास है, जो भार है, वो कम है in comparison to density of water. This means the upthrust of the water on the cork is greater than the weight of the cork. यानी जो अपथ्रस्ट ऑफ वाटर, जो अपथ्रस्ट फोर्स लग रहा है, Buoyant Force लग रहा है by water on the cork which is greater than the weight of the cork, है ना। और वेट क्या है, वेट वो फोर्स है जो उस पर लग रहा है, लेकिन यहाँ पे जो Buoyancy, जो Buoyant Force की हम बात कर रहे हैं वो किस पर, उसका मैग्नीट्यूड किस पे डिपेंड करता है, डेंसिटी ऑफ द ऑब्जेक्ट। और डेंसिटी क्या है, इट इज अ सब्सटेंस की वो मास पर यूनिट वॉल्यूम, है ना। Density of a substance is defined as a mass per unit volume, यानी इसका मास जो है, भार जो है वो कम है in comparison to upthrust of water on the cork. जो वाटर उस पर कॉर्क पे डाल रहा है वो ज़्यादा है in comparison to the weight of the cork, यानी वो हल्की है वजन में, जिसकी वजह से सो इट फ्लोट्स, और वो जो है उस बीकर के वाटर की सरफेस पे जो है वो फ्लोट करती है, राइट। ये देख लो इस तरीके से कॉर्क जो है वो फ्लोट कर रही है इस एक्टिविटी में। ये कॉर्क इज क्या कर रही है, float, and this is iron nail which जो सिंक हो गई है, राइट। तो density of, density of the liquid हमने देख लिया, डेंसिटी ऑफ द लिक्विड कैसे Buoyant Force पे डिपेंड करती है। ये हो गई हमारी फ्लोटिंग कॉर्क और ये हो गई हमारी सिंक हुई नेल, है ना। So density of iron nail, अब वो क्यों डू, डूबी, आयरन नेल क्यों डूबी, पहले तो हमने ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन उसका ज़्यादा था in comparison to upthrust of water, लेकिन यहाँ पे density of iron nail is more than than the density of water, यानी यहाँ पे आयरन नेल का जो डेंसिटी, जो मास पर यूनिट वॉल्यूम था वो कहीं ज़्यादा था वाटर की डेंसिटी से। This means upthrust of water on iron nail is less than that of weight of the nail, so it sinks. यानी जो वाटर का जो अपथ्रस्ट, जो अपथ्रस्ट फोर्स था, Buoyant Force था, वो कम हो गया जो उसने आयरन नेल पर लगाया। क्यों? क्योंकि आयरन नेल का वेट ज़्यादा था, सो इट सिंक्स, है ना। देयरफॉर एक कंक्लूजन निकल के यहाँ पर आता है, देखो ये Therefore the object of density less than that of liquid float on the liquid, यानी किसी भी ऑब्जेक्ट की डेंसिटी अगर उस लिक्विड या उस फ्लूइड जिसमें वो के कंपैरिजन में कम है तो वो फ्लोट करेगी। अगर ऑब्जेक्ट की density greater than that of liquid है तो वो उस लिक्विड में सिंक करेगी। ठीक है, तो यानी ऑब्जेक्ट की डेंसिटी पर भी किसी ऑब्जेक्ट का फ्लोट करना और सिंक करना डिपेंड करता है किससे, कि उसकी density higher to the fluid है या लेसर टू द फ्लूइड है। ठीक है, और ये आपको क्लियर होना चाहिए। देखो हम एक, एक इसके इमेज के थ्रू भी बहुत क्लियर कर लेते हैं। ये मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट है ये, और ये इस इमेज को दिमाग में बिल्कुल रख लीजिए, है ना। अब Buoyant Force क्या है, हमेशा ऊपर की तरफ लगने वाला फोर्स है। ग्रेविटेशनल फोर्स हमेशा डाउनवर्ड डायरेक्शन में लगता है। किसी ऑब्जेक्ट पे जब लग रहा है तो यहाँ पे ग्रेविटेशनल फोर्स जो ऊपर की तरफ डाउनवर्ड डायरेक्शन में, Buoyant Force जो अपवर्ड डायरेक्शन में जो फ्लूइड लगा रहा है वो अभी इक्वल है, है ना, बराबर है, यानी वो फ्लोट कर रहा है। दूसरा क्या रीज़न होता है, object of density is less than, यानी ये जो ऑब्जेक्ट है इसकी डेंसिटी फ्लूइड की डेंसिटी के कंपैरिजन में जो है वो कम है, यानी ऑब्जेक्ट की डेंसिटी जो है वो फ्लूइड की डेंसिटी के कंपैरिजन में जो है वो लेसर देन है, इसीलिए ये जो है क्या हो रहा है, फ्लोट कर रहा है, राइट। दूसरा क्यों ये जो है सिंक कर जा रहा है, देखो ये एक ऑब्जेक्ट है, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि टोटली इमर्स्ड हो गया, सिंक कर रहा है, डूबने लग गया। सो यहाँ पर क्या हुआ, ऑब्जेक्ट की डेंसिटी, ऑब्जेक्ट की जो डेंसिटी है वो ग्रेटर देन है किससे, लिक्विड की डेंसिटी से, है ना। ऑब्जेक्ट की डेंसिटी जो है वो लिक्विड की डेंसिटी से जो है वो ज़्यादा है, इसी वजह से वो जो है सिंक कर जाती है, राइट। यानी लगने वाला ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो Buoyant Force से कम है, है ना। ये दो रीज़न याद रखिएगा, डेंसिटी हायर या लेसर होना इन कंपैरिजन टू फ्लूइड, दूसरा ग्रेविटेशनल फोर्स का कम या ज़्यादा होना Buoyant Force से, राइट। तो देन और देख लेते हैं, इस इमेज को क्लियर कर लो भाई। देखो Buoyant Force है, ये एक ऑब्जेक्ट है, फ्लोट कर रहा है, देखो ये, ये हमारा ऑब्जेक्ट है, ये फ्लोट कर रहा है, यानी क्या है इसकी डेंसिटी, इसकी जो ऑब्जेक्ट की डेंसिटी है वो लेस देन है किसकी, लिक्विड की डेंसिटी से, है ना। लगने वाला Buoyant Force और ग्रेविटेशनल फोर्स ऑलमोस्ट ये बैलेंस्ड है, यानी ये हल्का है ऑब्जेक्ट, इसकी डेंसिटी कम है। और सिंक क्यों हो रहा है, यानी ऑब्जेक्ट की डेंसिटी जो है वो हायर देन लिक्विड की डेंसिटी से है, यानी लगने वाला Buoyant Force जो है वो ग्रेविटेशनल फोर्स के कंपैरिजन में ज़्यादा है। Buoyant Force क्या है, वो अपथ्रस्ट फोर्स है जो कोई, जो भी कोई भी liquid, either it is a gas और लिक्विड, किसी ऑब्जेक्ट पर लगाता है in the upward direction. So in this video हमने अपथ्रस्ट फोर्स, Buoyant Force, Buoyancy पढ़ी।